आज इस वीडियो में हम तरल पदार्थों के बारे में जानेंगे। आइए देखें कि गैफी, बबलू और रानी आज क्या कर रहे हैं। बहुत गर्मी है आज, चलो कुछ ठंडा पीते हैं। वो देखो, लगता है बबलू ने शरबत का स्टॉल लगाया है। हेलो बबलू, कैसे हो तुम? मैं अच्छा हूँ गैफी। क्या तुम दोनों मेरे स्टॉल से शरबत पीना चाहोगे? हाँ जरूर। एक ग्लास कितने का है? ये एक ग्लास बीस रुपए का है। मैं एक ग्लास शरबत पीऊंगी। ठीक है, अब मैं भी एक ग्लास। बबलू, हम दोनों को बराबर मात्रा में शरबत देना। देखो बराबर है ना? बच्चों, क्या आपको इन दोनों ग्लास में शरबत बराबर लग रहा है? हाँ, पर क्या तुम मेरे शरबत को इस ग्लास में डाल सकते हो? ये ग्लास देखने में सुंदर है। हाँ जरूर। बबलू, तुमने रानी को ज्यादा शरबत दिया है। देखो ये ग्लास बड़ा है और ये छोटा है। बच्चों, क्या आपको भी लगता है कि रानी के ग्लास में शरबत ज्यादा है? हाँ या नहीं? आपने बिल्कुल सही सोचा, शरबत ज्यादा नहीं है। एक ग्लास से दूसरे ग्लास में डालने से उसका सिर्फ आकार बदला है, मात्रा उतनी ही है। देखो, मैं वापस से ये शरबत पहले ग्लास में डालता हूँ। देखो, है ना ये बराबर? हाँ बराबर है। ये शरबत तो बहुत स्वादिष्ट है बबलू, धन्यवाद। बच्चों, अब आप दो बराबर ग्लास में पानी भरें, फिर एक ग्लास में से पानी एक जग में डाल दें। क्या ग्लास और जग में पानी बराबर है? अब दोबारा पानी पहले वाले ग्लास में डालें। क्या पानी बराबर है? अब आपके ग्लास में से पानी को चौड़े कटोरे में डालें। क्या ग्लास और कटोरे में पानी बराबर है? अपने जवाब इस तरह एक टेबल में लिखकर अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ साझा करें। बच्चों, इस वीडियो में हमने तरल पदार्थों के बारे में जाना।